आज मैं बहुत दिनों के बाद आपके बीच मैं हाजिर हुआ हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी लेके और ये है पालक पनीर की रेसिपी इस रेसिपी को हरको भी बनाना जानता है पर हम थोड़ इसे ट्विस्ट और टिप्स के साथ इसे आपके लिए लेके आएं तो लेक्स इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पालक, 200 ग्राम पनीर, बरी कटा हुआ प्याँच, बरी कटा हुआ अध्रक, बरी कटा हुआ लसन, जीरा, जीरा पाउडर, धनिया, मिर्ची, नमक्त और हल्डी अब सबसे पहले हम अपने पालक को ब्लांच कर लेंगे, तो हमने पानी गरम कर लिया है, अब इसमें हम जो ये पालक है, इसे इसमें डाल देंगे, और इसे सर्फ एक मिनट के लिए हम इसे धकन बंद करके पकाएंगे, हमें इसे गलाना नहीं है, जब तक ये हो रहा है, त उसमें डालेंगे थोड़ी सी आइस, अब इसे एक मिनट हो चुका है, अब हम ये पालक को निकाल के इस आइस वाटर में डाल देंगे, ये हम इसलिए कर रहे हैं, ताकि जो हमारी पालक है, उसका कलर ब्लैक ना हो, उसका कलर ग्रीन रहे, अब इसे हमने एक मिनट आइस वाटर में रहने दिया, उसके बाद हम इसे निकाल के अपने मिक्सर ग्राइडर में डालेंगे, इसके साथ हम इसमें डालेंगे, चार कटी हुई हरी मिर्चे, हम इसमें हरी मिर्च का यूज कर रहे हैं, लाल मिर्च का यूज हम बहुत कम कर रह अब इसमें एड़ करेंगे 50 ml के करीब वाटर और इसका हम एक पतला सा पेस्ट बना ले दें अब हम इसे पैन में पकाना शुरू करेंगे सबसे पहले हम लेंगे कड़ाई कड़ाई में हम डालेंगे तेल इसमें सबसे पहले डालेंगे चीरा कटे हुए लसन बरी कटा हुआ अद्रक और बरी कटे हुए प्याँच इन सबी चीजों को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे अब यह लसन प्याँ जत रख गोल्डन ब्राउन हो चुक है अब इसमें हम एड़ करेंगे जीरा पाउडर थोड़ी सी लाल मेरच धनिया और थल्ड़ी अब इनको मिक्स करेंगे थोड़ा सा और उसके बाद हम यह पालक प्योरे इसमें एड़ कर देंगे अब हम इसे ढखके दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे अब यह ग्रेवी थिक हो गई है अब इस स्टेज में हम इसमें एड़ करेंगे पनीर क्यूब्स और इसमें एड़ करेंगे हम अब सॉल्ड यह स्वादाने साथ अब हम इसे दो मिनट के लिए पनीर के साथ पकाएंगे अब इसे दो से ढाई मिनट हो चुके हैं आप देखिए यह ओईल उपर हो गया है सेपरेट हो गया होई अब हमारा पालक पनीर रेडी है इसे एक बार मिलाएंगे और इसमें हम अपना प्लास्ट इंग्रेडिएंट आइट करेंगे जो की है ट्रेश क्रीप इसे दिए एक मिक्स अब रेडी है हुमारा पालक पनीर इचाओ आओ